हेलो स्टूडेंट्स, मैं आपका maths teacher Tarun Pandey class 12th की मैथमेटिक्स पढ़ा रहा हूँ। टॉपिक है continuity. वैसे तो बुक में आपके इस चैप्टर का नाम होगा continuity एंड differentiability, बट अभी हम इस वीडियो में आपसे डिस्कशन करेंगे continuity पर। continuity, कॉन्टिन्यूअस, ये वर्ड आपने अपने लाइफ में भी जुड़ा, लाइफ से भी जुड़ा है और लाइफ में सुना भी होगा। अपने जीवन में कई बार आपने continuity का मतलब या कॉन्टिन्यूअस का मतलब जानने का प्रयास किया होगा। आइए मैथमेटिकली समझते हैं क्या है continuity. मैं आपको बहुत सरल लैंग्वेज में, इजी लैंग्वेज में आपको समझा रहा हूँ कि किसी भी, कोई भी रियल फंक्शन अगर कॉन्टिन्यूअस है अपने डोमेन पर, तो हम यहाँ पर यह कहना चाहेंगे कि अगर हम उसका ग्राफ बनाएं, अगर आप किसी भी कॉन्टिन्यूअस फंक्शन का ग्राफ बनाएं तो फंक्शन किसी भी पॉइंट पर ब्रेक नहीं होना चाहिए। अगर हम इसको बहुत सरल भाषा में कहें तो किसी भी फंक्शन का कॉन्टिन्यूअस होना अर्थात उसके ग्राफ को बनाते समय पेन ना उठाना पड़े। अगर कोई फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है, कोई भी रियल फंक्शन अगर कॉन्टिन्यूअस है, तो उसका ग्राफ बनाने, ग्राफ बनाते समय आपको पेन नहीं उठाना पड़ेगा। एक बहुत आसान सी बात मैं आपको बता रहा हूँ, किसी को भी समझ में आ सकता है कि कोई भी फंक्शन अगर कॉन्टिन्यूअस है तो उसका ग्राफ बनाएंगे तो पेन नहीं उठाना पड़ेगा आपको। continuity को हम और भी सरल भाषा में समझ सकते हैं। अगर कोई फंक्शन एवरीवेयर कॉन्टिन्यूअस है, एवरीवेयर कॉन्टिन्यूअस का मतलब ये होता है कि उस फंक्शन के डोमेन के किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट पर अगर हम continuity चेक करें तो अब बात आती है कि कोई भी फंक्शन की continuity किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट पर अगर चेक करना हो तो कैसे चेक करेंगे। एक मैं बहुत, एक प्रैक्टिकल आपको एग्जांपल दे रहा हूँ। सपोज that एक स्कूल की लाइन लगी हुई है, एक स्कूल की लाइन लगी हुई है, उसमें पचास बच्चे खड़े हैं और मैंने मिठाई बांटी, मिठाई मैंने सबको दी एक एक करके। तो यहाँ पर इसका मैथमेटिक्स से बहुत ज़्यादा लेना देना नहीं है, लेकिन अगर हम कहें कि कोई फंक्शन अगर कॉन्टिन्यूअस है तो वैसे मैंने एग्जांपल लिया कि एक लाइन है पचास बच्चों की, उसमें मैंने सबको मिठाई बांटी है और मैंने कहा कि मिठाई कॉन्टिन्यूअस है कि नहीं है, तो, तो मिठाई कॉन्टिन्यूअस कब होगी? जब हर एक बच्चों को मिले लगातार, कहीं भी मिठाई ब्रेक ना हो। लेकिन किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर अगर, किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर मुझे चेक करना हो continuity तो कैसे कहेंगे? जैसे मान लीजिए first, second, third, fourth, fifth, इस तरीके से करते करते फिफ्थ या पचास बच्चे लाइन पे खड़े हैं।
मैंने कहा कि continuity चेक करनी है फोर पर, तो हम क्या करेंगे, फोर पर, फोर जो चौथे नंबर पर बच्चा है उससे पूछेंगे क्यों बेटा तुमको मिठाई मिली, तो कहेगा हाँ मिली। चौथे के बगल में जो है मतलब राइट साइड, इससे पूछेंगे, इसने कहा मुझे भी मिली। फिर हम उसके लेफ्ट साइड वाले तीसरे वाले से पूछेंगे तुम्हें मिली, कहेगा मुझे मिली। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो मिठाई है, जो स्वीट है, मिठाई है, वो कॉन्टिन्यूस हुई एट द point four. Everywhere की बात नहीं कर रहा हूँ अभी, हम हम किसी पर्टिकुलर पॉइंट की बात कर रहे हैं कि पॉइंट जो फोर है, मतलब ये जो चौथा प्लेस है, इस प्लेस पर मिठाई कॉन्टिन्यूस है कि नहीं है, तो आपने कहा यस है। क्योंकि चौथे वाले को भी मिली, उसके जस्ट राइट को मिली, जस्ट लेफ्ट को मिली, इसका मतलब यहाँ पर मिठाई कॉन्टिन्यूस है। इसी तरीके से अगर हर एक पॉइंट पर, हर एक हर एक प्लेस पर अगर मिठाई कॉन्टिन्यूस है तो हम कह देंगे मिठाई इज कॉन्टिन्यूस एवरीवेयर। तो अब जैसे अब कहेगा बच्चा कि सर पहले वाले बच्चे पर अगर मुझे continuity चेक करनी है तो हम क्या करेंगे, पहले वाले पर चेक करेंगे और उसके बाद राइट वाले पर चेक करेंगे, लेफ्ट में कोई है नहीं। आखिरी वाले में चेक करना हो तो क्या करेंगे, आखिरी वाले को चेक करेंगे और उसके लेफ्ट वाले को चेक करेंगे, क्योंकि ये क्लोज है वन टू फिफ्टी। वन पर चेक करना होगा तो वन पर चेक करेंगे और वन के राइट में चेक करेंगे। लास्ट में चेक करना हो तो लास्ट वाले को चेक करेंगे और लास्ट के बगल वाले में। कभी भी अगर कोई पूछे फिफ्टियथ प्लेस पे अगर continuity चेक करनी है मिठाई की, तो आप क्या करेंगे, फिफ्टियथ वाले बच्चे से पूछेंगे और फोर्टी नाइन्थ वाले से पूछेंगे, बस, क्योंकि इसके आगे है नहीं, तो लॉजिकली बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है आपको इस पर। अब आइए ज़रा मैथमेटिकली कैसे क्वेश्चन पूछा जाता है, तो मैं इसको रफ करता हूँ। जैसे मैं कहूँ आपसे कोई function y equal to f of x है और इसकी continuity किसी particular point x equal to c पर अगर मुझे चेक करनी हो तो कैसे चेक करेंगे। तो दोस्त आपको समझ में आ रहा होगा, अभी मैंने जैसे एग्जांपल लिया कि अगर आपको x equal to सी पर continuity चेक करनी है तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले x equal to सी पर फंक्शन की वैल्यू को बताएंगे। X equal to सी पर फंक्शन की वैल्यू आप निकालना जानते हैं, क्लास नाइन टेंथ में निकाला है कि x equal to सी पर फंक्शन की वैल्यू क्या होगी, तो आप जहां x है वहां पर क्या रख देंगे, c। Okay, तो ये जो f of c है ये फंक्शन की वैल्यू क्या है, एट c। यहाँ पर जो y equal to f of c निकला ये क्या है, the value of function at the point x equal to c। इसका मतलब x equal to सी पर आपने फंक्शन की वैल्यू निकाली। अब c के राइट में और c के लेफ्ट में वैल्यू निकालनी पड़ेगी। जैसे उस आ, मैंने एग्जांपल लिया था, फोर्थ वाले बच्चे से पूछी मिठाई मिली कि नहीं मिली, फिर फोर्थ के बाद उसके राइट वाले से पूछी और लेफ्ट वाले से पूछी। तो अगर मुझे x equal to सी पर अगर continuity चेक करनी है तो दोस्त मैं आपसे कहूंगा कि आप c पर वैल्यू चेक करिए, फिर c के जस्ट लेफ्ट वाले से पूछे और फिर राइट वाले से पूछे, तो आप हमको बताइए कि c के लेफ्ट वाला कौन होगा, c के जस्ट बगल वाला कौन होगा। तो आप समझिए इस चीज़ को जैसे मैं आपसे कहूँ कि रियल नंबर में दो के जस्ट राइट साइड वाला पॉइंट क्या है, तो आप क्या कहेंगे? तो दो के जस्ट राइट साइड वाला पॉइंट है 2.01, तो आप कंफ्यूजन की स्टेज में आ गए। क्यों? क्योंकि 2.01 है, कोई कहेगा 2.001 उससे पहले है, फिर कोई कहेगा 2.0001 पहले है। ओके, तो after two, after two real number तो मौजूद है, बट आफ्टर टू वो रियल नंबर कौन सा है नहीं मालूम। ऐसे ही टू के जस्ट लेफ्ट साइड वाला कौन सा रियल नंबर है I don't know, क्यों कोई कहेगा 1.99, एक कहेगा 1.999, 1.99999, क्या है क्लियर नहीं हो पा रहा है यहाँ पर। तो टू के जस्ट राइट साइड वाला पॉइंट हमें लिखना हो तो हम कहेंगे टू प्लस, मतलब टू के जस्ट आगे, तो उसको मैथमेटिकली हम बोलते हैं टू प्लस, मतलब टू के जस्ट बगल वाला पॉइंट टू प्लस, और इसी को टू प्लस एच भी बोलते हैं। और यहाँ बताते हैं कि h is tends to zero, कि एच की वैल्यू बहुत छोटी है, जीरो के करीब है, जीरो नहीं है दोस्त, ध्यान रखिएगा। ये कई बच्चों के दिमाग में होता है कि एच की वैल्यू जीरो है ना, एच जीरो के टेंस, जीरो के करीब। और टू के जस्ट राइट वाला पॉइंट निकालना तो क्या होगा, टू माइनस, तो उसे थोड़ा सा कम, मतलब वन पॉइंट नाइन नाइन नाइन, तो उसको टू माइनस लिखते हैं, लिख नहीं सकते ना one point nine nine nine, उसको बोलेंगे हम लोग टू माइनस एच। तो ऐसे ही दोस्त अगर हमसे कहा जाए कि सी के जस्ट राइट और जी सी के जस्ट लेफ्ट पर फंक्शन की वैल्यू क्या होगी, तो कैसे निकालना होगा, f of c minus h, ठीक है, इसी को हम लोग एफ ऑफ सी माइनस भी कहते हैं, f of c minus. F of c minus पर वैल्यू ये हो गया लेफ्ट साइड, और राइट साइड कौन होगा, f of c plus. Right side का मतलब हुआ सी के जस्ट बगल वाला पॉइंट, उस पर फंक्शन की वैल्यू। देखो सी पर continuity चेक करने का मतलब होता है सी पर फंक्शन की वैल्यू, सी के जस्ट लेफ्ट वाले पॉइंट पर वैल्यू और सी के जस्ट राइट वाले पॉइंट वैल्यू। तो सी पर वैल्यू निकालना होता है एफ सी हो गया, सी के राइट साइड का वैल्यू मतलब सी प्लस पर निकालना है वैल्यू, सी प्लस का मतलब सी प्लस एच हो गया, और लेफ्ट का मतलब हुआ सी माइनस, सी माइनस का मतलब हो गया सी माइनस एच। इसका मतलब यहां पर हो गया f of c plus h. तो दोस्त f of c minus h पर value, f of c plus h पर वैल्यू और एफ ऑफ सी, अगर ये तीनों वैल्यू सेम होती हैं तो फंक्शन सी पर कॉन्टिन्यूअस है। आप कहेंगे सर बुक में तो ये लिखा हुआ है बगल में, तो भाई लिख दीजिए Limit h tends to zero कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, introduction है यार, बगल में लिखा हमने ना, एच इज, आप चाहो तो लिख दो ब्रैकेट में h is very small, Hindi में लिख दो एच बहुत छोटा है, चाहे mathematically limit h tends to zero, यहाँ भी बताना पड़ता है limit h tends to zero. देख रहे होंगे थ्योरेटिकली आपको बड़ा आसान लग रहा होगा कि किसी पॉइंट पर अगर आपको continuity चेक करनी हो तो how to check continuity of given function at the point C. First you evaluate the value of fx at the point C and after that C plus h and C minus h. If these three values are same, then the function is continuous at the point C. This, uh, value is known as left hand limit and this value is known as right hand limit. LHL, RHL. Correct है? That is the meaning of continuity at the point C. अब इसको हम इस तरीके से भी मर्ज करके लिख सकते हैं, limit x tends to c f of x is exist and equal to f of c। अब क्लास 11th की बात बता रहा हूं, आपने लिमिट पढ़ी हुई है, तो limit x tends to c f of x is exist का मतलब क्या होता है कि मतलब इसको आप देखिए मैथमेटिकली से थ्योरेटिकली पढ़ना सीखिए। Limit x tends to c f of x का मतलब हुआ कि जब फंक्शन की वैल्यू x जब c के करीब है तो क्या होगी। तो दोस्त जब x c के करीब है तो फंक्शन की वैल्यू क्या होगी, how to find. तो जब value x tends to c, c के करीब है तो दोस्त c के करीब दो लोग हैं, तो c के करीब लेफ्ट वाला टू, सी माइनस और राइट वाला c plus. तो हम क्या करेंगे, c minus पर और c plus पर दोनों वैल्यू निकालेंगे, क्योंकि दो के करीब दोनों है ना, c के करीब दोनों है ना, और दोनों वैल्यू जब सेम होगी तो हम कहेंगे ना कि x tends to c function की वैल्यू ये होगी। एक कॉमन सेंस है यार। आप मान लीजिए यहाँ रह रहे हैं, एक आपके बगल में घर है लेफ्ट साइड और एक राइट साइड। हमने कहा कि आपका पड़ोसी अच्छा है, तो जब लेफ्ट और राइट दोनों वाला अच्छा होगा तभी ना आप कहेंगे, ये स्टेटमेंट जारी करेंगे आपका पड़ोसी अच्छा है। अगर हमने कहा x tends to c पर फंक्शन की वैल्यू एग्जिस्ट कर रही है, इसका मतलब क्या है, लेफ्ट और राइट c minus और c plus दोनों पर फंक्शन की वैल्यू सेम होगी, तभी तो लिमिट एग्जिस्ट कर रही है। अगर c minus पर वैल्यू अलग होगी और c plus पर वैल्यू अलग होगी तो हम क्या कह सकते हैं कि x tends to c पर फंक्शन की वैल्यू एग्जिस्ट कर रही है, c minus पर वैल्यू मिल रही है, c plus पर वैल्यू मिल रही है, लेकिन अब हम ये दोनों वैल्यू डिफरेंट हैं, तो हम ये नहीं कह सकते ना कि x tends to c पर वैल्यू ये है। तो x tends to c का मतलब दोनों बातें हो गई, लेफ्ट और राइट। कभी भी कोई बंदा अगर कह रहा है कि x tends to c पर फंक्शन की वैल्यू क्या है, इसका मतलब लेफ्ट और राइट दोनों की वैल्यू सेम होनी चाहिए।
तो ये x tends to सी का मतलब हुआ c minus और c plus पर दोनों की वैल्यू अगर सेम है तो हम कहेंगे लिमिट एग्जिस्ट कर रही है। और अगर लिमिट एग्जिस्ट कर रही है और ये लिमिट अगर एफ ऑफ सी के बराबर हो जाए, दोस्त ये दोनों पॉइंट, ये एल एच एल और आर एच एल सेम है, तो हम कहेंगे limit exist at the point C, and if it will be equal to f of c, it means limit x tends to c f of x is equal to f of c। इसका सेंस होता है कि एल एच एल और इसका आर एच एल दोनों सेम है, और ये अगर एफ ऑफ सी के इक्वल है तो हम कहेंगे फंक्शन क्या है, कॉन्टिन्यूअस है, किस पॉइंट पर, सी पर। अब इसमें जरा कोई अगर फंक्शन इंटरवल में दिया है, y is equal to f of x, x belongs to a comma b, close interval, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसकी continuity a पर चेक करेंगे, b पर चेक करेंगे, और फिर a और b के बीच में एक आर्बिट्रेरी पॉइंट लेंगे, उस पर चेक करेंगे। अगर हमें a पर continuity चेक करनी है तो हम क्या करेंगे, f of a पर वैल्यू निकालेंगे और a के पहले तो कोई है नहीं, f of a plus पर निकालेंगे। A plus का मतलब ही होता है a plus h। यहाँ introduction दे दीजिए ना आप, h tends to zero, if this value it will be equal to f of a, इसे बोलते हैं हम लोग लेफ्ट continuity, ठीक है ना, सॉरी राइट continuity, क्योंकि ए पर वैल्यू निकाली और ए प्लस पर निकाली। ऐसे यहाँ पर जब आखिरी में निकालना होगा बी पर तो क्या निकालेंगे, एफ ऑफ बी पर निकालेंगे और बी के जस्ट पहले, तो बी के जस्ट पहले कौन होगा, f of b minus h, यहाँ पर बोलेंगे limit h tends to zero. ये हो गया हमारा लेफ्ट continuity, ये हो गया राइट continuity. और ए और बी के बीच में कोई आर्बिट्रेरी नंबर ले लेंगे c, x between a and b, और फिर सी पर चेक करेंगे f of c, f of c minus, c plus और एफ ऑफ सी माइनस, और लिमिट लगा लीजिएगा, मैंने लिखा नहीं है। तो ये तीनों सेम होगा तो हम कहेंगे फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है एवरीवेयर। तो ए पर चेक कर लिया, बी पर चेक कर लिया और ए और बी के बीच में, ए और बी के बीच में, यहाँ सी लिख लिया, सी ए और बी के बीच में, तो ए पर चेक कर लिया, बी पर चेक कर लिया और ए और बी के बीच पर चेक कर लिया। अगर स्टेप वन, स्टेप टू और स्टेप थ्री तीनों अगर फॉलो हो रहा तो हम कहेंगे function is continuous is continuous on close interval a to b. Clear है कि नहीं? और ऑब्वियसली आप देख रहे हैं कि बी के बाद राइट में कोई वैल्यू नहीं, तो बी पर चेक करेंगे और बी माइनस पर चेक करेंगे, ए पर चेक करेंगे और ए प्लस पर चेक करेंगे। और ए और बी के बीच में अगर कोई वैल्यू है सी, तो उस पर चेक करने का मतलब है एफ ऑफ सी पर निकालेंगे, एफ ऑफ सी प्लस पर और एफ ऑफ सी माइनस पर।
अब कोई फंक्शन डिसकॉन्टिन्यूअस कब होगा? अगर हम यहाँ पर कहें कि कोई फंक्शन डिसकॉन्टिन्यूअस कम होगा तो दोस्त आप ये समझ रहे हैं कि continuity की कंडीशन जो फॉलो ना करे वो वहाँ पर फंक्शन डिसकॉन्टिन्यूअस हो जाएगा। आप कहेंगे क्यों? अरे आप यही कह लीजिए कि अगर left hand limit right hand limit के इक्वल ना हो तो भी फंक्शन डिसकॉन्टिन्यूअस हो गया। आप ऐसे समझ सकते हैं कि कोई फंक्शन अगर किसी पर्टिकुलर पॉइंट सी पर, कोई फंक्शन एफ ऑफ एक्स किसी point at x equal to c पर डिसकॉन्टिन्यूअस कब होगा, तो देखिए मैंने बताया इसकी लेफ्ट हैंड लिमिट होती है limit x tends to c minus f of x, limit c minus का मतलब है जहां एक्स है वहां सी माइनस रख दीजिए, सी माइनस का मतलब सी माइनस एच होता है। लेफ्ट हैंड लिमिट और right hand limit, limit x tends to c plus f of x, limit x tends to 0 f of c plus h and function at the point c, मतलब यहाँ पर एफ ऑफ सी, ये यहाँ पर एफ ऑफ सी। तो कहने मतलब ये है कि अगर लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट और एफ ऑफ सी इन तीनों में कोई भी अगर एक not equal हो गया, मतलब ये दोनों अलग अलग हो गए तो भी डिसकॉन्टिन्यूअस, ये दोनों अलग अलग हो गए तो भी डिसकॉन्टिन्यूअस, ये दोनों सेम हो गए, ये अलग हो गया तो भी क्या है डिसकॉन्टिन्यूअस। तो कॉमन सेंस है, डिसकॉन्टिन्यूटी का कोई डेफिनेशन अलग से नहीं कह सकते। अब चाहे तो हम 10-15 मिनट इसमें अपने लगा दें, कोई मतलब नहीं बनता दोस्त। जो ये तीनों इक्वल होने चाहिए तो सी पर कॉन्टिन्यूअस है फंक्शन। अब जो फुलफिल ना हो रहा हो, ये दोनों इक्वल हो, ये ना इक्वल हो, चाहे ये दोनों इक्वल हो इसके इक्वल हो, ये दोनों आपस में बराबर हो लेकिन ये इसके इक्वल ना हो एल एच एल के, या एल एच एल ये इक्वल हो इसके इक्वल ना हो, तो कोई भी एक कंडीशन मिल जाए तो फंक्शन डिसकॉन्टिन्यूअस है। एक होता है रिमूवेबल डिसकॉन्टिन्यूटी, मतलब वहाँ पर डिसकॉन्टिन्यूटी को रिमूव किया जा सकता हो, रिमूवेबल डिसकॉन्टिन्यूटी। इसका मतलब क्या है, तो एक होता है रिमूवेबल, एक होता है नॉन रिमूवेबल। तो देखिए जैसे हमने कहा कि लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट अगर दोनों सेम है, लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट दोनों सेम है लेकिन वो एफ ऑफ सी के इक्वल नहीं है, तो इसे बोलते हैं हम लोग रिमूवेबल डिसकॉन्टिन्यूटी। मतलब L H L R H L same है but does not equal to both f of c, इसे बोलते हैं हम लोग रिमूवेबल, रिमूव तो बना है रिमूवेबल, तो removable discontinuity, left right both are same, it means limit exist कर रही है सी पर। लेफ्ट और राइट सेम होने का मतलब क्या होता है, लिमिट एग्जिस्ट कर रही है, यानी लिमिट एग्जिस्ट कर रही है but both values are same but does not equal to f of c. इसका मतलब होता है रिमूवेबल डिसकॉन्टिन्यूटी। और कभी कभी ये भी होता है कि लेफ्ट और राइट सेम है और एफ ऑफ सी एग्जिस्ट ही ना कर रहा हो, डज नॉट एग्जिस्ट। मतलब यहाँ पर लेफ्ट और राइट सेम है but f of c exist ही नहीं कर रहा, यानी एक्स इक्वल टू सी पर फंक्शन की वैल्यू ही नहीं मिल रही हो, तो ये क्या हो गया, ये भी नॉन, सॉरी ये भी रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी हो गया। मतलब रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी का मतलब सीधा से कंसेप्ट है कि L H L R H L same होना चाहिए, L H L R H L same होना चाहिए और L H L R H L same है बट एफ सी के इक्वल नहीं है या एफ सी एग्जिस्ट ही ना कर रहा हूँ, इसे बोलते हैं हम लोग रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी। अब होता है एक नॉन रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी जिसमें L H L R H L equal ना हो। एल एच एल भाई देखिए डिसकंटिन्यूटी में तो कोई भी कंसेप्ट हो सकता है, इन तीनों में कोई भी आपस में इक्वल ना हो, लेकिन एक होता है रिमूवेबल, एक होता है नॉन रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी। कोई पूछे नॉन रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी क्या है, तो जिसमें लेफ्ट और राइट यही आपस में इक्वल ना हो, मतलब लिमिट ही एग्जिस्ट ना कर रही हो। और रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी क्या है, जिसमें लेफ्ट और राइट सेम हो but does not equal to f of c, या लेफ्ट और राइट सेम हो और एफ सी एग्जिस्ट ही ना कर रहा हो। तो दोस्तों मैंने इस वीडियो में बहुत अच्छी तरीके से आपको continuity का प्रैक्टिकल एग्जाम्पल, continuity का ग्राफिकल, ग्राफ तो मैंने नहीं बनाया लेकिन आप नॉर्मल है किसी फंक्शन का आप ग्राफ बनाएं और अगर पेन उठाना पड़ जाए तो फंक्शन कंटिन्यूस नहीं है। फिर मैंने क्लोज इंटरवल में बताया कैसे चेक करते हैं, और इसके बाद मैंने रिमूवेबल और नॉन रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी के बारे में डिस्कशन किया। दोस्त नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे चर्चा करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में कुछ क्वेश्चंस होंगे continuity के, उस पर हम चर्चा करेंगे। Thank you. और ये वीडियो कैसे लगा जरूर कमेंट में लिखें।